इस साल की ज़्यादातर फसलें खराब होने का कारण रेड माइट है, जो कि आज भी नुकसान कर रहे हैं। ऐसे में दो पॉपुलर प्रोडक्ट Oberon और sedna, इनमें से कौन सी दवाई ले, यह परेशानी हर एक किसान को आ रही है। तो इस वीडियो में हम इन दोनों में से कौन बेहतर है यह जानेंगे। इसलिए वीडियो थोड़ी लंबी होगी, लेकिन रिजल्ट जानने के लिए आपको वीडियो अंत तक देखना पड़ेगा। इस वीडियो में हम Oberon और sedna का टेक्निकल डोज, कीमत के साथ इनकी मोड ऑफ एक्शन क्या है, ये कौन सी फसलों में इस्तेमाल कर सकते हैं और इनमें से सबसे बेस्ट कौन है, इसके साथ होगी आज की खास बात। तो मैं हूं दिव्यराज और आप देख रहे हैं AnnaNirmata। चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। Oberon Bayer कंपनी का आता है, जिसमें स्पायरोमेसीफेन बाईस दशमलव नौ प्रतिशत एस सी फॉर्मुलेशन में आता है। स्पायरोमेसीफेन धनुका कंपनी का danfuron के नाम से, से पीआई एग्रो का voltage के नाम से, भारत इंसेक्टिसाइड का offmite के नाम से आता है। अब sedna tata रैलिस कंपनी का आता है, जिसमें फेनपायराॅक्झीमेट पाँच प्रतिशत इसी फॉर्मुलेशन में आता है। फेनपायराॅक्झीमेट एक्सेल क्रॉप केयर कंपनी का pyromite के नाम से, ईसाग्रो कंपनी का mitigate के नाम से, पारिजात एग्रोकेमिकल्स का formite के नाम से आता है। अब जानते हैं Oberon और sedna की मोड ऑफ एक्शन क्या है। Oberon एक कॉन्टैक्ट इंसेक्टिसाइड है जो कि इंसेक्ट को मारता है, कॉमन सी बात है, और यह आकारीसाइड भी है, मतलब यह माइट्स को भी मारता है। यह इंसेक्ट के लिपिड बायोसिंथेसिस को रोकता है। लिपिड बायोसिंथेसिस एक जैव रासायनिक प्रक्रिया है जो पूरा न होने पर इंसेक्ट मर जाता है। यह सबसे और latest mode of action Oberon में है। Oberon इंसेक्ट के हर एक स्टेज में काम करता है, जैसे कि अंडे देने वाले कीटकों पर असर कर मादा अंड मादा इंसेक्ट पर उसके अंडे फूटते ही नहीं है, मतलब इससे इंसेक्ट तैयार ही नहीं होते। अब जानते हैं टाटा के sedna के मोड ऑफ एक्शन के बारे में। sedna एक कॉन्टेक्ट इंसेक्टिसाइड है जो इंसेक्ट को मारता है और यह एक आकारी साइड भी है जो माइट्स को भी मारता है। यह एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम आकारीसाइड है, मतलब यह माइट्स के अनेक प्रकार को मारता है, जैसे कि yellow mites, red mites. Sedna में oberon से एक बात अच्छी है कि sedna में नॉकडाउन एक्शन है, इसका मतलब कीटक sedna के संपर्क में आते ही मर जाते हैं। sedna oberon जैसा ही कीटकों के हर एक स्टेज पर काम करता है। यह एक ओवी पॉइजन है, मतलब इससे इंसेक्ट के अंडे से इंसेक्ट नहीं तैयार होते हैं। sedna से इंसेक्ट के माइटोकॉन्ड्रिया में ऊर्जा निर्माण होना बंद हो जाता है और ऊर्जा न मिलने के कारण कीटक मर जाता है। Oberon रेड माइट और व्हाइट फ्लाई पर काम करता है और Sedna yellow mites, leaf hoppers, red mites पे, पे काम करता है। sedna और oberon दोनों भी किसी भी केमिकल के साथ कॉम्बिनेशन कर सकते हैं। sedna और oberon बैंगन, एप्पल, मिर्च, टमाटर, कपास, अंगूर, अनार, संतरा जैसी फसलों में इस्तेमाल किया जाता है। वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अब डोज, कीमत और रिजल्ट बताने से पहले आज की खास बात, आपने रेड माइट का अटैक देखा ही होगा। यह एक ऐसा अटैक है जो रातों रात फसल को नष्ट कर देता है, करने की क्षमता रखता है। यह सब कीटकों में सबसे तेज़ फैलने वाली कीटक है, जिससे फसल को हद से ज़्यादा वीकनेस आ जाता है। तो ऐसे में माइट्स का अटैक हुआ है यह जानने पर जल्द से जल्द कंट्रोल करने की ज़रूरत होती है। तो ऐसे में टाटा का sedna बहुत अच्छा है, जिसमें नॉकडाउन एक्शन है और sedna हाई टेम्परेचर में छिड़काव करने से कोई भी हानि नहीं पहुंचती है। अब और oberon की एक अच्छी बात, नई नई मोड ऑफ एक्शन होने से रेड माइट्स और वाइट फ्लाई में कोई भी रेजिस्टेंस तैयार नहीं होता है, जल्दी से कंट्रोल मिल जाता है। अब रिजल्ट जानने से पहले डोज और कीमत जान लेते हैं। Oberon 200 लीटर पानी में 100 मिली oberon डालकर छिड़काव करें और 15 लीटर पानी के लिए 8 मिली oberon का छिड़काव करें। sedna 200 लीटर पानी के लिए 250 मिली sedna का छिड़काव करें और 15 लीटर पानी के लिए 20 मिली sedna का इस्तेमाल करें। Oberon 100 मिली की कीमत 400 रुपये और sedna 500 मिली की कीमत 750 रुपये। और अब और अब रिज़ल्ट oberon और sedna में मुझे यह लगता है कि रेड माइट के लिए sedna ही सबसे अच्छा लगता है। जय जवान जय किसान।